आप लोग को हम ज्योग्राफी पढ़ाएंगे। वर्तमान में जो विज्ञापन आने वाली है सुपर टेट के लिए geography nine tenth plus inter के लिए, दोनों का अलग अलग सिलेबस है, लेकिन कुछ चैप्टर कॉमन है, उससे आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। एक चैप्टर हल्का समझ लीजिए। चैप्टर का नाम है ताप कटिबंध। ताप कटिबंध, ताप कटिबंध। कटिबंध होता है क्या, तो देख लीजिए। जैसे ये पृथ्वी है, पृथ्वी के बीचों बीच एक रेखा खींची गई जिसको अपने लोग कहते हैं विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा, इंग्लिश में इक्वेटर कहते हैं। ये विषुवत रेखा जो है इसका काम है पृथ्वी को उत्तर दक्षिण दो बराबर गोलार्धों में विभक्त करना। तो याद रखना है, जीरो डिग्री अक्षांश को विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा, इंग्लिश में इक्वेटर, सबसे लंबी वृत्त रेखा है। विषुवत रेखा का काम है पृथ्वी को उत्तर दक्षिण दो गोलार्धों में विभक्त करना। अब देखिए विषुवत रेखा को उत्तरी गोलार्ध, नीचे दक्षिणी गोलार्ध, नदर्न हेमिस्फीयर, सदर्न हेमिस्फीयर। विषुवत रेखा के साढ़े तेईस डिग्री उत्तर, जिसको अपने लोग कहते हैं कर्क रेखा, कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तर को कर्क रेखा, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण को मकर रेखा। कर्क रेखा की इंग्लिश हुआ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, मकर रेखा की इंग्लिश हुआ ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, कैप्रिकॉन। आप देखते होंगे सिलेबस में दिल है मानचित्र, तो याद रखिएगा मानचित्र में आपको पूछ सकता है ताप कटिबंध से कि विषुवत रेखा विश्व के कितने देश से गुजरी है। तो विषुवत रेखा विश्व के तेरह देश से गुजरी है। वह तेरह देश है Ecuador, Colombia, Brazil, Sao Tome, Gabon, Congo, Congo गणराज्य, Uganda, Kenya, Somalia, मालद्वीप, इंडोनेशिया, किरिबाती। विषुवत रेखा तेरह देश से, तेरह देश का नाम जान लीजिए, Ecuador, Colombia, Brazil, Sao Tome, Gabon, Congo, Congo गणराज्य, युगांडा, केन्या, सोमालिया, मालद्वीप, इंडोनेशिया, किरिबाती। अब देखिए आता है मकर रेखा, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण मकर रेखा। मकर रेखा गुजरी है दस देश से, वो दसों देश का नाम है Chile, Argentina, Paraguay, Brazil, Namibia, Botswana, दक्षिण अफ्रीका, मोजाम्बिक, मेडागास्कर, ऑस्ट्रेलिया। फिर से सुन लीजिए, Chile, Argentina, Paraguay, Brazil, Namibia, Botswana, दक्षिण अफ्रीका, मोजाम्बिक, मेडागास्कर। मेडागास्कर को मालागासी भी कहते हैं, मेडागास्कर, ऑस्ट्रेलिया। अब है कर्क रेखा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश कर्क रेखा। कर्क रेखा गुजरी है मैक्सिको से, पश्चिमी सहारा से, मॉरिटानिया से, माली से, अल्जीरिया से, लीबिया से, मिस्र से, सऊदी अरब से, संयुक्त अरब अमीरात, ओमान, भारत, बांग्लादेश, म्यांमार, चीन, ताइवान। अफ्रीका महादेश एक ऐसा महादेश है जिसे कर्क, मकर, विषुवत तीनों रेखा गुजरी है। भारत के बीचों बीच आठ राज्य से कर्क रेखा, गुजरात, राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। तो याद रखना है कर्क रेखा किस किस देश से, विषुवत रेखा किस किस देश से, मकर रेखा किस किस देश से। तो चैप्टर का नाम है ताप कटिबंध। इसी में आएगा जैव विविधता सबके बारे में, इसी में आएगा कहाँ पर टेम्परेचर अधिक है, कहाँ पर कम है, विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा। साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ को अपने लोग कहते हैं आर्कटिक वृत्त, आर्कटिक वृत्त यानी आर्कटिक सर्किल। साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण का, साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण का अंटार्कटिक वृत्त कहते हैं। अंटार्कटिक वृत्त यानी अंटार्कटिक सर्किल। नब्बे डिग्री एनपी यानी नॉर्थ पोल, नब्बे डिग्री एसपी, एसपी यानी साउथ पोल। याद रखना है जीरो डिग्री अक्षांश विषुवत रेखा यानी इक्वेटर, साढ़े तेईस डिग्री उत्तर कर्क रेखा यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण मकर रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, साढ़े छियासठ उत्तर आर्कटिक वृत्त, साढ़े छियासठ दक्षिण अंटार्कटिक वृत्त, नब्बे डिग्री एनपी यानी नॉर्थ पोल, एसपी यानी साउथ पोल। तो याद रखना है कि दो अक्षांश रेखा के बीच के भाग को कटिबंध यानी जोन कहते हैं। दो देशांतर रेखा के बीच के भाग को गोरे कहते हैं। अब है ग्रीक के वैज्ञानिकों ने, ग्रीक के वैज्ञानिकों ने पृथ्वी को तीन ताप कटिबंध में, अब देख लीजिए ये पृथ्वी है, गोल है, और गोल पृथ्वी पर सभी जगह सूरज के प्रकाश एक समान नहीं पड़ेगी। गोल पृथ्वी पर सूरज के प्रकाश को, सूरज के लाइट को ध्यान में रखते हुए इसे तीन पार्ट में बांटा। अधिक टेम्परेचर कहाँ पर रही है, ना अधिक ना कम कहाँ पर रही है, सबसे कम कहाँ पर रही है। तो पृथ्वी गोल है और ताप यहाँ पर सनलाइट जो है सभी जगह एक समान तो पड़ नहीं रही है, इसीलिए तापमान को, सनलाइट को ध्यान में रखते हुए इसे तीन ताप कटिबंध में विभक्त किया ग्रीक के वैज्ञानिकों ने। एक सुने होंगे नाम आप लोग, उष्ण कटिबंध, दूसरा समशीतोष्ण कटिबंध, समशीतोष्ण कटिबंध, तीसरा शीत कटिबंध। कौन कटिबंध? शीत कटिबंध। पृथ्वी को तीन टेम्परेट जोन में विभक्त करते हैं, उष्ण कटिबंध, समशीतोष्ण कटिबंध, शीत कटिबंध के नाम से अपने लोग जानते हैं। तो इसी तरह कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा, आर्कटिक वृत्त, अंटार्कटिक वृत्त, ये जानना है। अब है उष्ण कटिबंध होता है क्या?
उष्ण मतलब होता है गर्म। अब देखिए, जैसे विषुवत रेखा के ऊपर साढ़े तेईस कर्क, साढ़े तेईस मकर, जब भी सनलाइट पड़ेगी सालों भर कर्क और मकर रेखा के बीच में ही पड़ेगी। कर्क और मकर रेखा के बीच में सनलाइट सीधी पड़ती है, जिसके कारण गर्मी अधिक, और गर्मी अधिक होने के कारण, गर्मी अधिक होने के कारण इसे उष्ण कटिबंध कहते हैं। उष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंध क्या है? कहेंगे विषुवत रेखा के साढ़े तेईस डिग्री उत्तर यानी कर्क, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण यानी मकर, कर्क और मकर रेखा के बीच में सनलाइट सीधी पड़ती है, जिसके कारण गर्मी अधिक होती है, इसीलिए इसे उष्ण कटिबंध के नाम से जानते हैं। किस कटिबंध के नाम से? उष्ण कटिबंध के नाम से जानते हैं। हाँ, उष्ण कटिबंध के नाम से जानते हैं। अब देखिए, विषुवत रेखा पर एवरेज टेम्परेचर जो रहता है वो 27 डिग्री सेल्सियस, कम से कम टेम्परेचर 18 डिग्री सेल्सियस, औसत वर्षा 200 सेंटीमीटर। सबसे ज्यादा जैव विविधता जिसको बायोडायवर्सिटी कहते हैं, आपके सिलेबस में जैव विविधता दिया है। सबसे ज्यादा जैव विविधता यानी बायोडायवर्सिटी विषुवत रेखीय प्रदेश में मिलती है, विषुवत रेखीय प्रदेश में। इसीलिए विषुवत रेखीय प्रदेश में मिलती है क्योंकि विषुवत रेखा पर नित्य प्रतिदिन वर्षा होती है, जिसके कारण वहां वन अधिक मिलती है, जीव जंतु भी अधिक पाए जाते हैं। इसीलिए सबसे ज्यादा जैव विविधता बायोडायवर्सिटी विषुवत रेखीय प्रदेश में। बायोडायवर्सिटी का अर्थ होता है जीव जंतु पेड़ पौधे के प्रजाति में अंतर ही जैव विविधता कहलाती है, इंग्लिश में बायोडायवर्सिटी। और भारत में सबसे ज्यादा जैव विविधता केरल राज्य में, केरल राज्य में, इसीलिए केरल राज्य में क्योंकि आप जानते होंगे मानसून सबसे पहले आती है केरल में और सबसे बाद में पहुंचती है पंजाब राज्य में, और मानसून सबसे पहले लौटती है पंजाब से, सबसे बाद में लौटती है केरल से। यानी केरल में वर्ष में लगभग 9 से 10 महीना वर्षा होता है और वर्षा अधिक होने के कारण इस क्षेत्र में वन अधिक, जबकि विश्व में सबसे ज्यादा वर्षा लुकेगा कि मेघालय में क्यों नहीं? मेघालय में इसीलिए नहीं, विश्व में सबसे ज्यादा वर्षा भारत के मेघालय क्षेत्र में मानसिनराम, मानसिनराम पहले चेरापूंजी था, चेरापूंजी, तो ये मेघालय में वर्षा अधिक होती है, लेकिन कुछ वर्ष के कुछ ही महीने में, 2 महीने में ही विश्व के रिकॉर्ड तोड़ वर्षा होती है। एक ही बार में खूब वर्षा हो जाए, 2 माह वर्षा हो, लेकिन वर्ष के अधिकांश समय 10 माह सूखा रहे, वहां पर वन ज्यादा सघन नहीं होगा। लेकिन केरल में बताए कि केरल में मानसून सबसे पहले आती है, दक्षिण पश्चिम मानसून, और सबसे बाद में पंजाब में, और लौटती भी है सबसे बाद में लौटती है केरल से। यानी केरल में लगभग 9-10 माह बारिश होती है वर्ष के, इसीलिए केरल में सबसे ज्यादा जैव विविधता यानी बायोडायवर्सिटी पाई जाती है। तो दिमाग में सेट रखिए, जिन क्षेत्रों में अधिक वर्षा होगा उन क्षेत्रों में बायोडायवर्सिटी, वह भारत हो या वर्ल्ड हो, आप कंसेप्ट बैठा लीजिए कि जहां पर वर्षा अधिक होगी वहां बायोडायवर्सिटी भी अधिक होगी, याद रखना है। तो विश्व में सबसे ज्यादा बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता विषुवत रेखीय प्रदेश, जैसे अमेजन बेसिन दक्षिण अमेरिका के ब्राजील में, कांगो बेसिन अफ्रीका में, इंडोनेशिया में, यानी इक्वेटोरियल एरिया में, इक्वेटोरियल एरिया में आपको हम पहले ही बता चुके हैं 13 देश, तो जहां पर वर्षा अधिक होगी उन क्षेत्रों में बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता अधिक होगी। याद रखना दिमाग में, ये कोनो किताब में क्लियर करके आपको नहीं लिखेगा, क्योंकि पहले ही बीपीएससी द्वारा आपको गाइड कर दिया गया है कि कंसेप्ट पर आधारित क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। बहुत लोग सोचते हैं कि नाइन टेंथ का पढ़ लेंगे हो जाएगा, या देखते होंगे बहुत कोचिंग कोचिंग करा हम करवा देंगे। नहीं, यहां पर जहां तक कि आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा आपको सफलता में परेशानी हो सकता है। इसीलिए पहले आप कंसेप्ट बैठाएं। इसके लिए मेरा बैच आ रही है 29 तारीख से शाम के 6 बजे। तो जैव विविधता क्या दिमाग में बैठ गया होगा, जीव जंतु पेड़ पौधे के प्रजाति में अंतर ही जैव विविधता कहलाती है, इंग्लिश में बायोडायवर्सिटी। तो आज इतने पर रखा जाए, फिर नेक्स्ट क्लास में आएंगे तो ताप कटिबंध के बारे में और विश्व में विश्व के मानचित्र के आधार पर उष्ण कटिबंध में कौन कौन देश आएगा, समशीतोष्ण कटिबंध में कौन कौन देश आएगा, शीत कटिबंध में कौन कौन देश आएगा, किन क्षेत्रों में विश्व में जैव विविधता अधिक मिल रही है, उसको मानचित्र में आपको दिखाते हुए आगे बढ़ेंगे। और जिन छात्र छात्राओं को पढ़ने का मन है, ये नहीं कि ये केवल मास्टर, ये हर जगह काम करेगा, बीपीएससी, यूपीएससी, अन्य एग्जाम हर जगह काम करेगा। आप लोग आए, जुटें और आपको हम ज्योग्राफी में कहीं पर से कोई परेशानी होने की संभावना नहीं रखेंगे। ठीक है।